हेलो एवरीबॉडी, दोस्तों एक बहुत बड़ा इंतज़ार आपका ख़त्म हो चुका है। राजस्थान पुलिस भर्ती का नोटिफिकेशन जारी हो चुका है, जिसमें कुल पद पाँच हज़ार बताए गए हैं। योग्यता दसवीं है, महिला और पुरुष दोनों के लिए वैकेंसी है। यदि आप जाना चाहते हैं पूरी अपडेट को तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए।
ये नहीं दीदी तो वहाँ है वहाँ है दीदी।
दोस्तों आप एग्ज़ाम को कैसे क्रैक कर सकते हैं, आप राजस्थान पुलिस में वर्दी का सपना कैसे पूरा कर सकते हैं, ये भी आपको इस वीडियो में इन्फॉर्मेशन मिलेगी, तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं राजस्थान पुलिस की ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पे ओपन कर रखी है और यहाँ पर स्ट्रेट न्यूज़ में आपको नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं नोटिफिकेशन कांस्टेबल रिक्रूटमेंट 2019 एक दिन पहले, तो ये चार तारीख, आज चार तारीख का ये नोटिस है और इसको हम डाउनलोड कर लेते हैं और आपको दिखा देते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं पूरा नोटिफिकेशन मैंने डाउनलोड कर लिया है और यहाँ पर आप डेट भी देख सकते हैं इसकी चार दिसंबर 2019, ठीक है, यानी कि आज का ही नोटिस है, कांस्टेबल भर्ती हेतु विज्ञप्ति, ठीक है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं पाँच हज़ार रिक्त पद बताए गए हैं, ठीक है, पाँच हज़ार रिक्त पद बताए गए हैं कांस्टेबल सामान्य और कांस्टेबल चालक के पद के लिए, यानी कि कांस्टेबल जनरल ड्यूटी और कांस्टेबल ड्राइवर के पद के लिए भर्ती निकली है, ठीक है। पूरी डिटेल आपको बताऊंगा दोस्तों। और दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता है कि यदि आपको राजस्थान पुलिस में लगना है तो आपको मेन मुख्य क्या होता है कि आपका जो रिटन एग्ज़ाम है वो पास होना चाहिए और आपका जो फिजिकल स्टैंडर्ड है आपका वो पास होना चाहिए। तो दोस्तों यदि आप अपना जो रिटन एग्ज़ाम पास करना चाहते हैं तो आप तो आप Dhurina ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से या वीडियो के डिस्क्रिप्शन के लिंक से। यहाँ पर आपको कंप्लीट राजस्थान पुलिस का कोर्स वीडियो के रूप में प्रोवाइड किया जाएगा और आपको ऑनलाइन मॉक टेस्ट भी दिए जाएंगे। और ये पूरा जो प्रोसेस रहेगा, ये पूरा जो कोर्स रहेगा, ये सुभाष चारण के द्वारा करवाया जाएगा। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाइए और अभी के अभी Dhurina ऐप को डाउनलोड कर लीजिए और अपने राजस्थान पुलिस में लगने का सपना है उसको पूरा कर लीजिए। Dhurina ऐप को डाउनलोड करने का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, जहां से आप अपना जो रिटन एग्ज़ाम है राजस्थान पुलिस के लिए उसको क्रैक कर सकते हैं, ठीक है ना। तो आगे इसमें बात कर लेते हैं दोस्तों कि क्या क्या क्वालिफिकेशन इसमें बताई गई है। तो मैंने आपको दिखा दिया कि पाँच हज़ार पद है दोस्तों, ठीक है। फार्म आप इस वेबसाइट से ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म ये एक्सेप्ट किए जाएंगे, ठीक है। और आगे सारी डिटेल आपको इस वीडियो में मिलने वाली है, तो धीरे धीरे हम आगे बढ़ते हैं।
ठीक है दोस्तों, आगे अब देख लेते हैं। और जो इसकी जो परीक्षा दोस्तों, रिटर्न जो परीक्षा होगी वो फरवरी या मार्च 2020 में आयोजित करवाए जाने की संभावना यहाँ पर बताई गई है। ठीक है, और महिलाओं को इसमें आरक्षण दिया गया है तीस परसेंट हॉरिजॉन्टल रूप से। और जो राजस्थान से बाहर के कैंडिडेट होंगे ना, उनको राजस्थान में जनरल कैटेगरी में ही काउंट किया जाएगा। ठीक है, और पे स्केल भी आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, चौदह हज़ार छः सौ रुपये दो वर्ष की अवधि तक दिए जाएंगे, फिक्स अमाउंट होगा ये। उसके पश्चात आपको सातवें वेतन आयोग के अनुसार पेमेंट दी जाएगी। ठीक है, आगे देख लेते हैं। और योग्यता क्या है दोस्तों, मेन चीज़ योग्यता की होती है। तो आप भारत के नागरिक हैं, आप नेपाल के नागरिक हैं, आप भूटान के नागरिक हैं, आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। ठीक है, और यहाँ पर आप क्वालिफिकेशन देख सकते हैं, जो कांस्टेबल जनरल ड्यूटी और कांस्टेबल जो ड्राइवर की भर्ती है, इसमें आपका सेकेंडरी यानी कि दसवीं पास होना ज़रूरी है दोस्तों। और जो आर ए सी या एम बी सी बटालियन है उसके लिए आपका आठवीं पास होना ज़रूरी है दोस्तों। ठीक है, ठीक है दोस्तों। और यदि आप ड्राइवर के लिए फॉर्म अप्लाई करते हैं ना, तो आपका एक वर्ष पुराना ड्राइविंग लाइसेंस आपके पास होना चाहिए, चाहे वो लाइट मोटर व्हीकल है या फिर हैवी मोटर व्हीकल है, आपके पास होना चाहिए। ठीक है, आगे और देख लेते हैं। और यदि कोई कैंडिडेट अपीयरिंग है अभी, वो कैंडिडेट भी इसके लिए अप्लाई कर सकता है, लेकिन जब फिजिकल होंगे उस टाइम पे आपकी जो न्यूनतम योग्यता है वो कंप्लीट होनी चाहिए, पास होनी चाहिए। ठीक है, अब बात कर लेते हैं एज की। तो एज मैं बता देता हूँ कि जो एज की काउंटिंग होगी वो एक जनवरी 2020 को काउंट की जाएगी कि आप कितने साल के हो गए हैं। ठीक है, और यहाँ पर एज देख लेते हैं। यहाँ पर अलग-अलग से एज बताई गई है कि आप इन के बीच में यदि आपकी डेट ऑफ बर्थ है तो आप अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। यहाँ पर आप देख लीजिएगा। ठीक है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे सामान्य के लिए ऊपर वाला पॉइंट है 2002 से पहले और सतानवे के बाद का होना चाहिए, महिला के लिए बानवे के बाद का होना चाहिए। ठीक है, यहाँ पे आप अलग-अलग से देख सकते हैं सभी की क्वालिफिकेशन। ठीक है, फिर भी कोई दिक्कत आए तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। और चालक पद के लिए आप यहाँ पे देख सकते हैं। ठीक है, और दोस्तों इसमें आपका सबसे पहले रिटन एग्जाम होगा। रिटन के बाद यदि आप पास हो जाते हैं और पाँच गुना कैंडिडेट को आपका जो फिजिकल है उसके लिए बुलाया जाएगा। यदि हम यहाँ पे हाइट साइट की बात करें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर न्यूनतम सामान्य के लिए और महिला के लिए एक सौ बावन सेंटीमीटर। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और न्यूनतम सीना इक्यासी से छियासी सेंटीमीटर, पाँच सेंटीमीटर का फुलाव जरूरी है दोस्तों। ठीक है, आगे देख लेते हैं और क्या बताया गया है। यहाँ पर फिजिकल के लिए आपका सिक्स बाई सिक्स बिना चश्मे के होना ज़रूरी है। आई साइट क्या होना चाहिए, सिक्स बाई सिक्स होना चाहिए बिना चश्मे के, ठीक है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं अभ्यर्थी के घुटने आपस में टकराने, नसें फूली हुई होना, महंगापन, रंग दृष्टि दोष, ठीक है, ये आपके नहीं होने चाहिए दोस्तों। और यदि हम बात करें रिटर्न की, तो रिटर्न आपका टोटल सौ नंबर का प्रोसेस रहेगा, ठीक है। इसमें यदि हम कांस्टेबल जनरल ड्यूटी की बात करें, कांस्टेबल जनरल ड्यूटी की बात करें तो लिखित परीक्षा आपकी पचहत्तर नंबर की और कांस्टेबल चालक के लिए भी पचहत्तर नंबर की। जो शारीरिक दक्षता है कांस्टेबल सामान्य के लिए पंद्रह नंबर की और कांस्टेबल चालक के लिए दस नंबर की, ठीक है। और कांस्टेबल सामान्य में दक्षता परीक्षा यानी कि स्किल टेस्ट नहीं होगा, लेकिन चालक में आपसे ड्राइविंग वगैरह करवा के देखी जाएगी। और दस नंबर आपके कांस्टेबल सामान्य में आपके जो एनसीसी है, आपने होमगार्ड में काम कर रखा है या आप, आपके पास पुलिस से संबंधित कोई डिप्लोमा या डिग्री है तो आपको दस अंक दिए जाएंगे कांस्टेबल सामान्य में। टोटल आपका सौ सौ नंबर का प्रोसेस रहने वाला है। और मैंने आपको बता दी, यदि आप रिटर्न लिखित परीक्षा पास करना चाहते हैं तो Dhurina ऐप को डाउनलोड कर लीजिए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे, वहाँ पर सुभाष सारण सर के द्वारा, उनकी टीम के द्वारा आपको इसकी जो तैयारी है वो करवाई जाएगी, ठीक है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं पचहत्तर अंकों का आपका पेपर रहेगा, ऑब्जेक्टिव टाइप, डेढ़ सौ प्रश्न आएंगे, दो घंटे का टाइम दिया जाएगा और एक प्रश्न है वो आधा नंबर का रहेगा। और यदि आप कोई क्वेश्चन गलत कर देते हैं, उत्तर गलत कर देते हैं, तो आपका पच्चीस प्रतिशत अंक काटा जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कौन सा सिलेबस कितने कितने नंबर का रहेगा। पाँच गुणा कैंडिडेट को लिखित में पाँच गुणा कैंडिडेट को उसके जो शारीरिक दक्षता है फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आप रेस वेस देख सकते हैं, अच्छे डिटेल से दे रखी है। कांस्टेबल सामान्य के लिए पाँच किलोमीटर की दौड़ है पच्चीस मिनट में, ठीक है। महिला के लिए पाँच किलोमीटर की दौड़ है पैंतीस मिनट में। यहाँ पे सारी डिटेल दे रखी है। कांस्टेबल चालक के लिए भी लगभग आपका सेम यही है, ठीक है। और दोस्तों अब बात आ जाती है कि ये आपकी एनसीसी वगैरह कितने नंबर मिलेंगे, यहाँ पे दे रखे हैं। होमगार्ड के कितने नंबर मिलेंगे, कितने साल काम कर रखा तो कितने नंबर दिए जाएंगे सारी, और कौन सी डिग्री के लिए आपको पाँच नंबर, चार नंबर, तीन नंबर दिए जाएंगे, यहाँ पे देख सकते हैं। और दोस्तों अब बात आती है कि फार्म कब शुरू होंगे। तो दोस्तों फार्म आपके जल्द से जल्द शुरू होंगे, क्योंकि इसमें मैं आपको दिखा भी देता हूँ नोटिफिकेशन में, एक मिनट, चार दिसंबर का ये नोटिस है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है ना। और यहाँ पर ये बताया गया कि ऑनलाइन आवेदन पत्र समाचार पत्रों में प्रकाशित होने की दिनांक के पंद्रह दिवस पश्चात, यानी कि आपका अभी एक दो दिन में ये न्यूज़पेपर में प्रकाशित हो जाएगा और पंद्रह दिन बाद शुरू हो जाएंगे फार्म और तीस दिन तक फार्म चलेंगे। जो अभी इसकी जो ऑनलाइन फार्म कब से शुरू है एग्जैक्ट डेट नहीं बताई गई है, क्योंकि ये जो डेट है ये आपकी जल्द से जल्द घोषित होने वाली है अभी एक दो दिन में। जैसे आज चार तारीख है और चार तारीख को ये नोटिस जारी किया गया है, ठीक है, और हो सकता है कल परसों के अखबार में या शनिवार के न्यूज़पेपर में आपको ये देखने को मिल जाए और फिर आपके पंद्रह दिन के बाद में इसके ऑनलाइन फार्म शुरू हो जाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो ये थी पूरी भर्ती। उम्मीद करता हूँ आपको सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। और यदि आप इन राजस्थान पुलिस की या राजस्थान पटवारी की तैयारी करना चाहते हैं तो पाँच दिसंबर से Dhurina ऐप पर सुभाष चारण की टीम के द्वारा कोर्स शुरू हो रहा है दोस्तों। ठीक है, तो Dhurina ऐप को डाउनलोड करें वीडियो के डिस्क्रिप्शन के लिंक से या प्ले स्टोर से। धन्यवाद दोस्तों।